हेलो फ्रेंड्स, मैं vinay nirbheek। Friends, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB group D exam date 2022 July last week से group D exam official notice आ गया। तो फ्रेंड्स, ऑफिशियल नोटिस कहाँ पर आया है आप लोग बता दो या फिर मैं बताऊँ। ठीक है, कल से ये कमेंट आ रहा है कि ऑफिशियल नोटिस आ गया, रेलवे ने बता दिया है कि जुलाई लास्ट वीक से एग्जाम होगा। किसी यूट्यूबर ने वीडियो डाला है, वो बोल रहा है ऑफिशियल नोटिस आ गया, उसका वीडियो जाकर देख लो। तो भाई, जब कोई ऑफिशियल नोटिस आता है तो उसे देखने के लिए किसी के यूट्यूब चैनल में जाने की ज़रूरत नहीं होती है, आपको आरआरबी के साइट्स पर जाने की ज़रूरत होती है। और आरआरबी के किसी भी साइट पर अब तक ऐसा कोई नोटिस नहीं आया है कि ग्रुप डी का एग्ज़ाम जुलाई लास्ट वीक से ही होगा। ठीक है, तो आप कहेंगे तब उस यूट्यूबर ने झूठ क्यों बोला? तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, इन यूट्यूबर्स को क्या होता है, टारगेट मिला होता है एक, जिसका ये प्रमोशन करने के टारगेट लेते हैं। लोग फेसबुक का टारगेट लिए हुए हैं, मैक्सिमम यूट्यूबर्स आप देख ही रहे हैं, और फेसबुक वालों ने आप लोग की लुटिया डुबाई दी पहले से ही। तो ये जब टारगेट मिलता है तो इन्हें डेली कोई ना कोई वीडियो डालना ही होता है, डेली नहीं तो कम से कम एक दिन के गैप पे। तो जब इनको कोई टॉपिक नहीं मिलता है तो ऐसा ही हॉट टॉपिक ढूंढते हैं ताकि व्यूज़ ज़्यादा आए, क्योंकि अगर व्यूज़ ज़्यादा नहीं आएगा इनके वीडियोस पर तो फिर क्या होगा, इनको प्रमोशन के लिए ऑफर्स नहीं मिलेंगे, जो 10,000 15 रुपये मिलते हैं इनको प्रमोशन के, ठीक है, वो नहीं मिल पाएंगे। तो ये महज केवल अपना प्रमोशन करने के लिए ऐसा थंबनेल डालते हैं, ऐसा वीडियो का कंटेंट बनाते हैं। ठीक है, मैं तो स्टार्टिंग में बता देना ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन वो लोग लपेटते हैं। ऑफिशियल नोटिस आया था RRB NTPC CBT 2 answer की का, और उस वीडियो में बोला गया है कि ग्रुप डी का ऑफिशियल नोटिस आ गया है, एग्जाम मतलब जुलाई से ही होगा, जबकि कहीं भी कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। ntpc cbt 2 का आंसर की भी ऐसा कोई हिंट नहीं किया गया है ग्रुप डी एग्जाम जुलाई से होगा। CBT 2 का आंसर की तो एक्सपेक्टेड था फ्रेंड्स, मैं पहले से बताते आ रहा हूँ कि आपके रेलवे एग्जाम्स इस बार सारे लेवल वाइज हो रहे हैं, तो उनके प्रोसेस भी लेवल वाइज ही होंगे। ठीक है, तो इससे तो और साफ साफ दिखता है ग्रुप डी एग्जाम में आपकी देरी हो जाएगी, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब लेवल वाइज होगा तो ग्रुप डी का एग्जाम लेवल 1 में आता है, ठीक है, उसे लेवल 1 कहते हैं। और सबसे बड़ी बात जो अब तक एक खास रीज़न है वो तो अभी बचा ही है। जब रेल मंत्री पीयूष गोयल थे उन्होंने साफ साफ बोला था कि हम जो ग्रुप डी का एग्ज़ाम है, जब तक पुरानी वैकेंसी का फाइनल पैनल यानी कि बैलेंस पैनल नहीं जारी कर देते हैं तब तक नई वैकेंसी का एग्ज़ाम नहीं करा सकते हैं। तो अभी तक आप देख रहे हैं किसी भी जोन से ग्रुप डी 2018 वाले का मतलब बैलेंस पैनल अभी तक नहीं आ पाया है। तो इससे बड़ा प्रूफ क्या हो सकता है आप लोगों के लिए, जब रेल मंत्री खुद ये बात बोले थे। अब अगर उनका बात गलत साबित होता है तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, लेकिन आप उनका पुराना इंटरव्यू उठा करके देख सकते हैं, वो डायरेक्टली बोले थे कि पहले क्या होता है कि पहले हम पुरानी वैकेंसी कंप्लीट कराएंगे और पुरानी वैकेंसी का फाइनल पैनल देने के बाद ही नई वैकेंसी का एग्ज़ाम हम करा सकते हैं। तो एक रीज़न ये साफ साफ बताता है कि जुलाई में एग्ज़ाम होना पॉसिबल नहीं है। प्लस दूसरा रीज़न क्या है आपका, अभी तक टेंडर फाइनल नहीं हुआ है। और टेंडर जानते हैं मिलेगा किसको, टीसीएस को ही मिलेगा, चाहे कितना लोग नाटक कर लें। और टीसीएस इतना बिजी है कि अचानक डेट्स नहीं दे सकते। आपको मालूम होगा टीसीएस की बुकिंग 5-5 6-6 महीने पहले ही हो जाती है, कभी कभी साल साल भर पहले हो जाती है, क्योंकि टीसीएस इकलौती कंपनी है अपने इंडिया में कि जो इतने बड़े बड़े एग्जाम्स होल्ड कराती है। ठीक है, टीसीएस को मैं पहले बता चुका हूँ कि जून 2023 तक एसएससी ने बुक कर रखा पहले से ही, और बीच में कुछ डेट्स जो खाली दिख रहे हैं वहाँ पे बैंकिंग के एग्जाम्स हैं। तो आप कैसे कह सकते हो कि जुलाई में एग्जाम होगा? जरा सा भी कॉमन सेंस यूज़ करो। अब कुछ लोग कह रहे हैं कोई दूसरी एजेंसी बीच में आएगी, भाई पॉसिबल ही नहीं है। अगर दूसरी एजेंसी को आना होता तो एनएससीआईटी का बीच में अफवाह नहीं फैलाया गया होता है और एनएससीआईटी डायरेक्टली मना नहीं की होती। एनएससीआईटी को मालूम है कि वो इतने बड़े एग्जाम को हैंडल नहीं कर सकते हैं। और एनएससीआईटी का कंडीशन आप देख रहे हैं डेली क्या क्या हो रहा है यूपीएसआई वैकेंसी में। मुझे डर है वहाँ फिजिकल होने के बाद वैकेंसी कहीं कैंसिल ना हो जाए, ठीक है, क्योंकि रोज़ कुछ ना कुछ खुलासा वहाँ पे हो रहा है। और इसी एनएससीआईटी का सपोर्ट मैक्सिमम यूट्यूबर्स किए थे जो आज फेसबुक का प्रचार कर रहे हैं। ठीक है, तो इन लोगों का काम है गलत डायरेक्शन में जाना, आपको हाइपर करना, ताकि आप जल्द से जल्द उनके कोर्सेज लो, टेस्ट सीरीज लो। हाइपर इतना कर देंगे कि 10 दिन में लग रहा है एग्जाम ही हो जाएगा, 20 दिन में एग्जाम ही हो जाएगा, जबकि रेलवे अभी तक कहीं कोई अपडेट नहीं दिया है कि कब से एग्जाम होगा कब से नहीं होगा। जो पुराना नोटिस आया 10 मार्च, उसमें यही बताया गया था कि हम जुलाई में कराने का प्रयास करेंगे, मतलब जल्द से जल्द कराने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं कि जुलाई में ही एग्जाम कराएंगे। वो प्रयास वर्ड इसलिए लिखे हैं ताकि आप लोग हाइपर ना हो, क्योंकि यूट्यूबर्स आपको हाइपर कर देते हैं। वो कहेंगे ना बाद में हम कंफर्मली नहीं बोले थे, हम बोले थे प्रयास करेंगे, मतलब एज प्रोबेबल या एज पॉसिबल। ठीक है, तो उसमें ऐसा भी मेंशन नहीं कहीं भी कि वो करा ही देंगे। ठीक है, तो मैं ये साफ साफ आपसे कह सकता हूँ फ्रेंड्स कि अभी आप इन सब चक्कर में ना पड़ो, मतलब केवल प्रिपरेशन पर फोकस करो। और मैं स्पेशली उनसे कहना चाहता हूँ जिनका प्रिपरेशन बिल्कुल नहीं हो पाए, क्योंकि इन्हें ज़्यादा परेशान किया जा रहा है। कहेंगे मेरा क्रैश कोर्स ले लो जो 20 दिन में कंप्लीट करा देगा, जो 1 महीने में कंप्लीट करा देगा, ऐसा आपको नहीं करना है। ठीक है, आपको बिल्कुल शांति से अपना प्रिपरेशन करना है, कहीं कोई जल्दबाजी नहीं करना है, क्योंकि अभी कोई एग्जाम होना पॉसिबल नहीं है। टीसीएस इनके घर की चीज़ नहीं है कि 1 महीने बुक कर लेंगे, 2 महीने बुक कर लेंगे। जब अभी तक टेंडर फाइनल नहीं हुआ तो आप समझ सकते हैं इस साल एग्जाम होना कहीं से भी पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो प्रिपरेशन कैसे करें ये इंपॉर्टेंट है। अभी हम एक टॉपिक लाएंगे करंट अफेयर्स का अलग से प्रिपरेशन करने का, लेकिन हम टोटल प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं, ये जो टोटल कोर्स है ना, इसको आप लोगों ने बहुत बाय किया है, बहुत मुझे खुशी हुई है। जो कल तक अभी 5 सेलिंग थी, आज इसकी सेलिंग बढ़ के 44 हो गई है, नंबर ऑफ परचेज 44। ठीक है, तो ये 44 हो गई है केवल आप लोग के विश्वास के ही बदौलत, क्योंकि आप लोग जानते हैं मैं थोड़ा डिफरेंट बोलता हूँ जो बहुत से लोगों को हजम नहीं हो पाता है, लगता है निगेटिव फैला रहा, फेक बोल रहा है। मुझे भी तो कोर्सेज बेचने हैं, तो मैं भी झूठ बोल सकता था कि भाई मेरा क्रैश कोर्स ले लो, 2 महीने में कंप्लीट करवा दूंगा, एक महीने में कंप्लीट करवा दूंगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि सच बोलकर पैसा कमाना ज़्यादा फायदेमंद होता है इन कंपेरिजन ऑफ झूठ बोलकर पैसा कमाना। ठीक है, तो सच बोलो ना, ऑटोमेटिक सच की जीत फाइनल होगी लास्ट में, मतलब लास्ट में होना ही होना। कई बार आप देख भी चुके हैं।
23 फरवरी को लोग ग्रुप डी का एग्जाम कराते हैं। मैं आपसे लगातार करता 23 फरवरी ग्रुप डी एग्जाम नहीं होगा, मैं आपसे लगातार करता जुलाई से पहले पॉसिबल नहीं है। फिर रेलवे ने अपने ऑफिशियल नोटिस में क्या कहा कि जुलाई से अब पॉसिबिलिटी है कि हम करा सकते हैं, ठीक। वहाँ उन्होंने फिक्स डेट नहीं दिया, कंफर्म नहीं दिया, टेंटेटिव वर्ड भी यूज़ नहीं किया, पॉसिबल वर्ड यूज़ किया। तो आप समझ सकते हैं कि मैं कहाँ से बोलता हूँ, किस बेस पर बोलता हूँ। तो फ्रेंड्स, एक तो एक्सपीरियंस काम करता है, एक तो जो इन्फॉर्मेशन इंटरनल कहीं ना कहीं किसी ऑफिसर से मिल जाता है वो मैं बताता हूँ उसके बेस पर। तो कहीं से भी कोई लिंक अभी नहीं मिल रहा है कि आपका ग्रुप डी एग्जाम जुलाई में हो पाएगा। मैं आपसे यही कहूँगा कि आप इस कोर्स को जरूर परचेज कर लें, क्योंकि लाइफ में ऐसे मौके बार बार नहीं आते हैं। 1,03,000 वैकेंसी है, इतनी बड़ी वैकेंसी फिर कभी नहीं आने वाली है। अगर इसे आप एक बार परचेज कर लेंगे तो आपकी लाइफ सेट हो जाएगी और आपका नौकरी लगभग कन्फर्म हो जाएगा, क्योंकि यह फुल कंटेंट है फ्रेंड्स, इसमें सब कुछ है, लाइव क्लास है, डेली प्रैक्टिस सेट है, डेली क्विज है। और ये केवल ग्रुप डी में काम आने नहीं है, मतलब NTPC CBT 2 आप देने जा रहे हैं वहाँ भी आपको हेल्पफुल साबित होगा। इसका जो वैकेंसी आएंगी फ्यूचर में अभी कंफर्म नहीं है, जैसे कि ALP take की वैकेंसी आ सकती है, RPF की वैकेंसी आ सकती है, JE की वैकेंसी आ सकती है, SSC की वैकेंसी आ सकती है। अब वैकेंसी की बात करें तो ये फर्जी यूट्यूबर्स है, ये बहुत पहले वैकेंसी निकाल चुके हैं, बोले 2 दिन में आ जाएगा, मेरे पास ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, ये हो चुका, हो चुका, वैकेंसी आज तक नहीं आई है, ठीक है। ये हल्ला मचाया जनवरी फरवरी में ही कि ALP का नोटिफिकेशन मेरे पास आ चुका है, मैं बहुत जल्द दिखाऊंगा, JE का वैकेंसी आने वाला 2 दिन में, मैं दिखा दे रहा हूँ, ये वो प्राइवेट साइट को बोल दिया ऑफिशियल साइट है। अभी पहचान नहीं पाते प्राइवेट साइट किसको कहते हैं और ऑफिशियल साइट किसको कहते हैं। मैं बता दूं फ्रेंड, जिस साइट क्लास में .com लगा होता है वो कॉमर्शियल साइट होता है, नहीं प्राइवेट साइट होता है। जो ऑफिशियल साइट होते हैं उनके लास्ट में .gov.in होता है, ठीक है, कभी .com नहीं आता। ये बात ध्यान रखिए, .com मतलब कि कॉमर्शियल प्राइवेट साइट है, ठीक है। लोग प्राइवेट साइट को गवर्नमेंट बना दिए और ऑफिशियल बता दिया और कह रहे देखो नोटिफिकेशन दिया हुआ है कि जे की वैकेंसी आने वाली ये है वो है, ऐसा कुछ नहीं है, अभी कोई वैकेंसी कोई कंफर्मेशन नहीं है। तो आप इस कोर्स को जरूर बाय करें। यहाँ आप देख रहे हैं आप ही लोग के बदौलत 44 परचेज हुआ है, जो कल तक केवल 5 परचेजेस था, ठीक है। और इसके साथ साथ ये जो टेस्ट सीरीज है, ये तो भैया इसके कहने की जरूरत नहीं, इसकी परचेजिंग कितनी हुई है, ये तो 1000 क्रॉस करने वाला है, क्योंकि ये मतलब इतना बड़ा कारनामा कि ये तीनों टेस्ट सीरीज ना लेवल 6 और लेवल 4 के एग्जाम में कि कहा नहीं सकता है। जो लोग ये टेस्ट सीरीज लगाए थे एग्जाम देने से पहले उनकी तो बल्ले बल्ले हो चुकी है, और जो लोग लेवल 5, लेवल 3, लेवल 2 का एग्जाम देने जा रहे हैं उनकी बल्ले बल्ले होने वाली है। और यही कारण ये टेस्ट सीरीज बहुत तेजी से बिक रहा है। इसका परचेजिंग केवल 44 है, इसका मैं बता रहा हूँ ना 1000 लगभग क्रॉस होने मैं दिखाया नहीं हूँ, ठीक है। तो मतलब कि बहुत बड़ी बात है फ्रेंड्स, इतनी तेज परचेजिंग हो रही है। अभी ये 20 तारीख से स्टार्ट हुआ है इसका सेलिंग, मतलब इतना अच्छा आप लोग रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। भगवान से मनाऊंगा, ऊपर से मनाऊंगा कि आप लोग को नौकरी जरूर लग जाए, कंफर्म हो जाए, और इस बार भी लेवल 6 लेवल 4 की तरह एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन फंस जाए, ताकि आप लोग परेशान ना हो और आपको पता चले कि सच की ही जीत होती है, ठीक है। फालतू फालतू फेसबुक के चक्कर में ना पड़े, जिसका प्रचार करने लोग कोई वीडियो बनाते, कोई टॉपिक लाते हैं, तो ऐसा मैं नहीं करता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। जो सीरियसली बात है वही मैं बताऊंगा। एग्जाम होने की कोई पॉसिबिलिटी अभी नहीं दिख रही है, कहीं से भी आप देख ले। TCS पूरा बिजी चल रहा है, जो अगस्त अगस्त लोग हल्ला कर रहे थे, अगस्त में आ गया शेड्यूल फिर से SSC का, जो TCS कराएगी वो फेज 10 का एग्जाम है, ठीक है। तो आप इस बीच कहीं भी मतलब सोच नहीं सकते हैं कि इसमें ग्रुप डी का एग्जाम हो पाएगा कहीं से भी। वो लोग जो जुलाई डेट दिए थे, मैं बता दूँ किस बेस पर दिए थे, वो इस बेस पर दिए थे क्योंकि वो उस टाइम NSCIT से बात कर रहे थे, कि NSCIT confirm हो चुका है, जबकि NSCIT कहीं से कंफर्म नहीं हुआ था। अगर NSCIT रहता तो मैं कहता भाई चलो जुलाई नहीं अगस्त से हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा मतलब टेंडर में तो टाइम लगता है प्रोसेस में, लेकिन NSCIT थोड़ी खाली टाइप की है, उसे ज़्यादा एग्जाम्स वगैरह नहीं मिलते हैं, ज़्यादा टेंडर नहीं मिलते हैं, तो जुलाई में तो कम से कम अगस्त से करा ही देगा। उस समय बोल भी रहा था कि NSCIT को अगर टेंडर मिल जाता है इन the case तो अगस्त से मान सकते हो, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि NSCIT exam करा पाएगी इतना बड़ा। तो फाइनली वही हुआ फ्रेंड्स, NSCIT exam नहीं करा पाई और NSCIT directly मना कर दिया। अब यहाँ पे बात है TCS का, क्योंकि जो दो कंपनी है मेरी ट्रैक और पता नहीं कौन सा है, ठीक है, तो ये दो कंपनी भी मैं नहीं जानता इनके बारे में कैसी है कैसी नहीं है, लेकिन TCS is the best आप जानते हैं। उसके अलावा कोई है ही नहीं जो इतने बड़े एग्जाम्स को कंडक्ट करा सके। तो आप खुद समझ सकते हैं जब TCS इतना उसका इतना बिजी शेड्यूल है तो कैसे अचानक वो अपना डेट दे देगा, कैसे अचानक डेट फाइनल कर देगा। TCS खुद कहेगा भैया हम बिजी चल रहा है, आपको जिससे एग्जाम कराना करा लो, तो रेलवे तो मजबूर TCS पीछे जाएगा ना, क्योंकि और कोई कंपनी नहीं और कोई ECA नहीं है इतने बड़े एग्जाम को करा पाए। तो TCS तो यहाँ पर राजा है एकदम अपने कंट्री में ECA के नाम पे। तो TCS की वजह से रेलवे को लेट करना पड़ेगा, रेलवे ना चाहे तो भी लेट करना पड़ेगा, यानी अगले साल एग्जाम जाना ही जाना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको कहूँगा आप बिल्कुल सीरियसली अपने प्रिपरेशन पर फोकस करिए, बाकी कुछ मत करिए। और मैं बता दूँ, आप सबसे पहले मेरा ऐप डाउनलोड कर लीजिए Target with vinay nirbheek, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, इसका कोई चार्ज नहीं है। इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा। और इसके साथ साथ मैं जिन कोर्सेज के बारे में, टेस्ट के बारे में बताया हूं, इन सभी का लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा, ठीक है। और ये जो ऐप है ये आपको डायरेक्टली प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। अगर आप लिंक पर नहीं क्लिक करना चाहते, डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं ओपन करना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स नहीं ओपन करना चाहते हैं, तो आप प्ले स्टोर पर जाकर के डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं Target with vinay nirbheek, वहाँ से आपको ये ऐप डायरेक्टली मिल जाएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ बता दूं क्या होगा। अब बहुत से लोग ना वीडियो लास्ट तक नहीं देखे होंगे, फिर कहे होंगे तुम तो ये बोले थे, तुम तो वो बोले थे, तुम तो कह रहे थे नेक्स्ट ईयर एग्जाम होगा, क्यों ऐसा बोल रहे हो इस वीडियो में कि लास्ट वीक से ग्रुप डी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। तो भैया मैं यही कहूँगा, जो लोग लास्ट तक नहीं देखेंगे वो हमेशा गुमराह ही रहेंगे, उनको हमेशा लगेगा मैं गलत ही बता रहा हूँ, ठीक है। इस वीडियो में कहीं नहीं बोला गया है कि लास्ट वीक से एग्जाम होगा, ये तो मैं बस बताया हूँ, किसी यूट्यूबर ने कल बोल दिया था कि ऑफिशियल नोटिस आ गया है, जबकि ग्रुप डी एग्जाम से रिलेटेड कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। ये जो ऑफिशियल नोटिस थंबनेल में दिख रहा है ये आंसर की का है, ठीक है, वो भी NTPC CBT 2 के आंसर की का, जिसके बारे में पहले बताया था इस बार लेवल एग्जाम हो रहा है तो उसका आंसर की पहले आएगा, रिजल्ट पहले आएगा। तो उसका वीडियो मैं अलग से लाऊंगा, वो अलग मैटर है। NTPC का भी हम ग्रुप डी की चर्चा कर रहे हैं तो ग्रुप डी पे ही बात करेंगे। तो बस यही कहेंगे कि ग्रुप डी एग्जाम अभी नहीं होने वाला है, आप लोग थोड़ा इंतजार करो और केवल प्रिपरेशन पर फोकस करो। और अगर प्राइवेट जॉब आप लोग करो तो अभी मत छोड़ना। बहुत से लोग कहते हैं ना सर मैं प्राइवेट जॉब करके छोड़ दूँ, तो मैं बार बार कहता हूँ जब तक ऑफिशियल कंफर्मेशन ना मिल जाए एग्जैक्टली कहाँ एग्जाम होने ही जा रहा है, तब तक आपको प्राइवेट जॉब नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे फिर, ठीक है। कई लोग पिछले बार जॉब छोड़ दिए थे किसी यूट्यूबर के भड़काने के बाद कि अक्टूबर में ग्रुप डी एग्जाम होने जा रहा है। मैं आपसे लगातार करता अभी एग्जाम नहीं होगा, अभी एग्जाम नहीं होगा, तो नहीं सुने आप लोग। तो यही होता है फ्रेंड्स ना, मतलब सच्चाई थोड़ा देर में समझ में आती है, थोड़ा लोग गुमराह हो जाते हैं झूठ के पीछे, यही चीज़ होता है। तो यही चीज़ आजकल हो रहा है, उन लोगों को प्रचार करना है केवल दूसरे का, इस वजह से कोई ना कोई टॉपिक कोई ना कोई वीडियो बनाते हैं। मैं भी चाहता प्रचार कर सकता था किसी का, बट नहीं किया, बताया ना बहुत से ऑफर मिले।
अब मैं जब उस लायक हो गया हूँ कि मैं अपना खुद का प्रचार करूँ तो खुद का प्रचार कर रहा हूँ, और वो भी कंटेंट उस लायक है तब प्रचार कर रहा हूँ, नहीं तो मैं नहीं करता, नहीं तो मैं कंटेंट आपको प्रोवाइड ही नहीं कराता। आप लोग देख रहे हैं इसकी डिमांड है तभी तो इतनी सेल हो रही है। ये इतना महंगा दिख रहा है 5555 का, लेकिन 10% ऑफ चला एग्जाम 10 Coupon लगाने पे, तो ऑलमोस्ट 5000 आसपास आएगा, 51 जो भी आ जाएगा ये 5100 का, यहाँ 44% इसका हो चुका है। और ये सब देखिए, इन पर भी Coupon Code वही एग्जाम 10 का, यहाँ भी आप लगा सकते हैं। अगर इसके बाद कोई इशू होता है तो आप ऐप पर डायरेक्टली चैट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, हाँ मुझे ये प्रॉब्लम हो रहा है, Coupon Code यूज़ नहीं हो पा रहा है, एक्सपायर तो कुछ बता रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में, कमेंट मैं कहूँगा वहाँ पे ऐप पर डायरेक्टली चैट कर सकते हैं, इनबॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपसे यही कहूँगा फ्रेंड्स, केवल आप प्रिपरेशन करते रहिए, बाकी चीज़ों पर ध्यान मत दीजिए। बाकी ये सब मतलब फेक न्यूज़ फैलाते रहते हैं और ये फेक न्यूज़ फैलाते रहेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, thank you, <coughs> जय हिंद, जय भारत।